नमस्कार, आप देख रहे हैं the Mooknayak. इस वक्त मैं मौजूद हूँ बरनियास पंचायत के पहले आदिवासी सरपंच बने नारायण लाल के घर। इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं आदिवासी समाज से आने वाले नारायण सिंह, जो कि अभी हाल ही में सरपंच बने हैं। बहुत बहुत बधाई आपको सरपंच बनने पर। कैसा महसूस कर रहे हैं?
अच्छा लग रहा है मतलब बढ़िया है कि भाई मैं मुझे बनने का मौका मिला।
बहुत ही कम लोग हैं आपकी समाज से जो इस पद तक पहुंचे हैं। अब आगे आपके लिए क्या चुनौतियां हैं?
मतलब यही है चुनौतियाँ कि भाई मतलब सबका विकास करेंगे, सब मिलजुल कर मतलब मुझे मुझे जो भी ज़िम्मेदारी मिली उसको मतलब सच्चे मन से निभाऊँगा और सबके साथ रहूँगा।
इससे पहले आप सब्जी का काम करते थे, कितने सालों से ये काम कर रहे हैं?
हाँ जी। छः सात साल से, सात साल से।
आपको ऐसा क्यों लगा कि मुझे ये चुनाव लड़ना चाहिए ताकि मैं कुछ कर सकूं?
मतलब ऐसे मेरे अंदर मतलब इच्छा तो थी पहले से बहुत दिनों से कि सरपंच का चुनाव लड़ूं चुनाव लड़ूं और अब इस बार मौका आ गया और मैं ये अब बन गया।
तो आगे आप क्या करेंगे गांव वालों के लिए या आपकी समाज के लिए?
जो भी मतलब मेरे सच्चे मन से जो भी होगा मैं सबको सच्चे मन से निभाऊंगा।
और समाज के लिए?
समाज के लिए मतलब बच्चों को स्कूल भेजो, मतलब पढ़ो लिखो सबको और अच्छे बनो।
आगे कई चुनौतियां आएगी आपके सामने, तो उनको किस तरह से देखेंगे?
सभी सब मतलब मिलजुल के सच्चे मन से सामना करूंगा और सबका मतलब साथ रहूंगा और सच्चे मन से मुझे जो मुझे मतलब ज़िम्मेदारी दी गई उसको सच्चे मन से निभाऊंगा मैं।
बरनियास पंचायत के पहले आदिवासी सरपंच का सफ़र आपने कैसे तय किया?
बाबा साहब ने जो संविधान बना बनाया मतलब उसकी वजह से मैं आज उस मुकाम पर मतलब आज यहाँ तक मैं आया हूँ। अगर वो संविधान नहीं बनाते तो मैं आज यहाँ तक आता नहीं, मतलब यहाँ पहुँचता नहीं। और जो भी मेरे मतलब गांव और समाज को ये सबसे आगे रखूँगा और बच्चों बच्चों को जो भी मैं मतलब पढ़ने नहीं जाते सबको पढ़ने भेजूँगा मेरे समाज के, और उनको अच्छी पढ़ाई लिखाई मिले और सबको मैं अच्छा मतलब पढ़ने के लिए भेजूँगा और अपने मतलब रोशन करें अपने समाज और देश का।